हाय एवरीवन, आज हम ऐसी pastry बनाएंगे जिसे ना हमें बेक करने की ज़रूरत है, ना हम इसमें मैदा यूज़ करेंगे, ना आटा, ना सूजी और ना ही कुछ गैस जलाने की झंझट। और बस 10 मिनट में मार्केट जैसी सुपर सॉफ्ट और यम्मी pineapplepastry बना के रेडी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो सबसे पहले एक बाउल में आधा कप चिल्ड व्हिपिंग क्रीम डालनी है हमें, और ये मेरी नॉन डेयरी व्हिपिंग क्रीम है। और अब इसे एक विस्कर लेंगे और इसे हम हाथ से ही व्हिप करेंगे, कोई भी इलेक्ट्रिक बीटर से नहीं। और जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, दोनों हाथों के बीच में विस्कर को घुमाते हुए इस क्रीम को हमें व्हिप कर लेना है। और अब देखेंगे थोड़ी देर में क्रीम ठीक होनी शुरू हो चुकी है। इस क्रीम में शुगर है, अगर आपकी क्रीम में शुगर नहीं है तो तकरीबन टू टेबल स्पून शुगर आप इस टाइम पे डाल दीजिए, लेकिन वो पाउडर शुगर एकदम अच्छे से छानी हुई होनी चाहिए, बारीक। ये देखिए थोड़ी देर व्हिप करते ही क्रीम में स्टिप पिक्स आने शुरू हो चुके हैं, यानी कि क्रीम हमारी व्हिप होकर रेडी है। अब मैंने एक कटोरी में वन फोर्थ कप नॉर्मल पानी लिया है और इसमें हम तीन चम्मच पिसी हुई चीनी ऐड करेंगे। आप नॉर्मल चीनी भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन उसे घुलने में थोड़ी सी देर लग जाएगी। और इसमें हम पाइनएप्पल इसेंस ऐड करेंगे, क्योंकि हम pineapplepastry बना रहे हैं ना, इसलिए पाइनएप्पल इसेंस के कुछ ड्रॉप्स और इसे अच्छे से मिक्स करके ये रेडी हो चुका है हमारा शुगर सिरप। अब मैंने लिए ये चार ब्रेड स्लाइस और इसके जो साइड्स हैं उसे हमें कट करके लेना है। आप पाँच भी ले सकते हैं, जैसे आपके pastry की हाइट आप बनाना चाहते हैं वैसे ले सकते हैं। अब मैंने टर्न टेबल पर एक बोर्ड रख दिया है और उस पर थोड़ी सी क्रीम लगाकर उस पर ब्रेड की पहली स्लाइस रख दे रही हूँ। और जो हमने शुगर सिरप तैयार किया था पाइनएप्पल इसेंस डाल के, उसे मैंने एक स्प्रे बॉटल में डाल दिया है और इसे हमें ब्रेड को अच्छे से मॉइस्ट करना है। और मैंने क्रीम को पाइपिंग बैग में भर दिया था, तो ऐसे क्रीम लगाकर उसे थोड़ा सा स्प्रेड कर देंगे। और अगर आपके पास पाइनएप्पल क्रश है तो इसमें से तकरीबन एक टीस्पून क्रश आप इस पर डाल सकते हैं, और अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसे प्लेन भी बना सकते हैं। और अब उसी पे दूसरी आ, हमें ब्रेड की स्लाइस रखनी है, इसे भी मॉइस्ट करके क्रीम लगानी है। और क्रीम को अच्छे से फैला देने के बाद क्रश, फिर से दूसरी लेयर मॉइस्ट करेंगे, क्रीम और क्रश, और फिर से दूसरी लेयर, इसे भी अच्छे से मॉइस्ट करेंगे। और जब ये लास्ट लेयर आएगी तो पूरे केक को हमें कवर कर देना है क्रीम से, साइड से और ऊपर से भी सारी तरफ क्रीम को अच्छे से लगाना है। और अब इसे हमें अच्छे से प्लेन कर देना है। देखिए चाकू के हेल्प से थोड़ा थोड़ा क्रीम को स्प्रेड कर देने के बाद मैंने ये स्केल यूज़ किए हैं। आप चाहे तो कोई कार्ड भी यूज़ कर सकते हैं इसे अच्छे से फिनिशिंग देने के लिए। ये देखिए साइड से और ऊपर की फिनिशिंग करने से पहले हमें केक का जो कोम्ब होता है वो लेना है और इससे केक के साइड में ऐसी डिज़ाइन बना देनी है।
सारी और ऐसे डिज़ाइन बना देने के बाद अब हमें जो टॉप है उसे चाकू के हेल्प से स्मूथ कर लेना है, जैसे कि मैं वीडियो में दिखा रही हूँ बिल्कुल उस तरह। और जो केक बोर्ड है उसे भी अच्छे से क्लीन कर देना है। अब ये मैंने लिया है पाइनएप्पल जेल, यानी कि जो हमारा पाइनएप्पल क्रश था उसे थोड़ा सा मिक्सी में मैंने चला लिया है और ये जेल बन के हमारा रेडी है। उसे पाइपिंग बैग में भर के यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मैं। ऐसी ड्रिप्स बना दिए और अब के हम pastry की बॉर्डर बनाएंगे। तो pastry की बॉर्डर बनाते समय हमें ध्यान ये रखना है कि जो हम बॉर्डर बना रहे हैं वो ज़्यादा बोर्ड पे नहीं आनी चाहिए। जो pastry है वहीं पे हमें बनानी है, थोड़े ऊपर के साइड पे। और अब इस pastry को हम बीच में से कट कर देंगे। एंड लुक एट दिस, कितने अच्छे लेयर्स आए हमारे pastry के, वाह। और अब मैं इस बोर्ड को एक बार क्लीन कर दे रही हूँ। ये देखिए एकदम मार्केट जैसी pastry हमारी लग रही है। और अब उसी नोज़ल से जिससे हमें बॉर्डर बनाई थी, छोटे स्टार वाले नोज़ल से ऐसे दो फ्लावर्स बनाकर उसके ऊपर हम चेरी भी रख सकते हैं आप। मेरे पास ये स्ट्रॉबेरी वाले चॉकलेट्स है तो मैं ये रख रही हूँ। और बिल्कुल बन के तरह मार्केट जैसी हमारी pineapplepastry. वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।